कोरोना संक्रमण पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ा संकट बना हुआ है। इस बीच क्या Pakistan इस महामारी को भारत के खिलाफ हथियार बनाने की तैयारी में है? ये सवाल भारतीय सेना के एक बड़े अधिकारी की ओर से Pakistan पर लगाए गए गंभीर आरोप की वजह से उठा है। कवर स्टोरी में आज इसी की बात। हम भारतीय सेना के Pakistan पर आरोपों की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बता देते हैं कि भारत में कोरोना वायरस संक्रमण की ताजा स्थिति क्या है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के कुल मामले बढ़कर नौ हज़ार तीन सौ बावन हो गए हैं। कोविड 19 की वजह से अब तक 324 लोगों की मौत हुई है। वहीं नौ सौ उन्यासी लोग इलाज के बाद ठीक भी हो गए हैं। इस बीच पीएमओ ने जानकारी दी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह 10 बजे देश को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने पूरे देश में तीन हफ़्ते के लॉकडाउन का ऐलान किया था। उसका कल ही आखिरी दिन है। माना जा रहा है कि वो आगे की योजना का कल ऐलान कर सकते हैं। उधर कोरोना वायरस संक्रमण से बुरी तरह त्रस्त यूरोप में अरसे बाद उम्मीद की रोशनी दिख रही है। इटली में कल बीते तीन हफ्तों के मुकाबले मरने वालों की संख्या सबसे कम रही। स्पेन में भी नए मामलों की संख्या में कमी आई है और ये दुनिया के ऐसे दो देश हैं जिन्हें इस महामारी ने सबसे ज़्यादा चोट दी है। यूरोप के तमाम देशों की सरकारें चाहती हैं कि अर्थव्यवस्था का पहिया फिर से चले। स्पेन में कंस्ट्रक्शन से जुड़े हज़ारों लोगों को आज से दोबारा काम शुरू करने की इजाज़त दे दी गई। इटली में कल से कुछ कारोबार दोबारा शुरू हो जाएँगे। लेकिन चीन में एक अलग ही तस्वीर दिख रही है, जहाँ पाँच हफ़्ते बाद एक बार फिर नए मामलों की संख्या में तेज़ी देखी गई है। नए मामले ज्यादातर विदेश से लौटे नागरिकों के हैं। इनमें से आधे मामले उत्तरी राज्य हेइलोंगजियांग के हैं, जहाँ लोग रूस से लौटे हैं। इन नए मामलों की संख्या भले ही सिर्फ़ 108 हो, लेकिन इसे एक अच्छा संकेत नहीं माना जा रहा है। उधर अमेरिका के आला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर एंथनी फाउची ने कहा है कि उनके देश में लोगों की जान बचाई जा सकती थी। डॉक्टर फाउची ने कहा कि अगर कोरोना वायरस को रोकने के प्रयास पहले से किए गए होते तो ये मुमकिन था। अमेरिका में कोरोना वायरस संक्रमण की वजह से दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों की मौत हुई है और यह आंकड़ा बाईस हज़ार के पार हो गया है। इस बयान को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप नाराज़ हो गए हैं और उन्हें बर्खास्त करने की बात कर रहे हैं। और अमेरिका पर अपडेट के लिए वॉशिंगटन से हमारे साथ जुड़ गए हैं बीबीसी संवाददाता विनीत खरे। विनीत, एक तरफ़ संक्रमण के मामले अमेरिका में बढ़ रहे हैं, मौत के आंकड़े बढ़ रहे हैं, साथ में क्या राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को लेकर विवाद भी बढ़ता जा रहा है?
देखिए, राष्ट्रपति ट्रंप को लेकर कहा, शुरुआत से कहा जा रहा है कि उन्होंने कोरोना वायरस का पूरा जो मामला रहा है उसमें उन्होंने इलेक्शन की जो अभी होने वाले नवंबर उसको बारे में उन्होंने सोचा है, उसको उसका चश्मा पहनकर उन्होंने डिसीजंस लिए हैं। ये जो जैसे आपने एंथनी फाउची के स्टेटमेंट का जिक्र किया, उसको लेकर यहाँ पर ट्विटर पर हैशटैग्स भी हैं, लेकिन जब ये मामला कोरोना का क्राइसिस शुरू हुआ था उसके पहले से भी अभी रिपोर्ट्स जो आ रही हैं उनमें कहा गया है कि ये फैसला जिस तरह का सरकार पर आरोप लग रहे हैं कि वो सोती रही, उसने एक्ट नहीं किया, और उसके बाद से ट्रंप, प्रेसिडेंट ट्रंप पर आरोप लगे हैं कि उन्होंने मामले को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी पर नहीं रखा, और अब जिस स्टेज पर है जब इतने सारे लोगों की मौत हो रही है तो चिंता बढ़ रही है कि आखिर ये कहां तक जाएगी स्थिति।
जी। जी। आ, तो क्या विनीत ये माना जाए कि ट्रंप इसे अभी भी चुनावी चश्मे से देख रहे हैं?
ये आरोप लग रहे हैं क्योंकि वो लगातार कह रहे हैं कि जब भी उनकी जो डेली प्रेसर्स होती हैं कि जल्दी से जल्दी इकोनॉमी को, अर्थव्यवस्था को खोलने की जरूरत है, पहले ईस्टर की बात की गई, अब यहाँ पर बात हो रही है कि पहले मई तक खोला जाए। हालांकि चाहे एंथनी फाउची हो चाहे, चाहे दूसरे एक्सपर्ट्स, वो अगर कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि अगर जल्दबाजी में कोई फैसला लिया जाता है तो उससे चीजें और खराब हो सकती हैं। अभी जैसे न्यूयॉर्क में कहा जा रहा है कि चीजें स्टेबलाइज हो सकती हैं, तो चीजें वहां रिवर्स हो सकती हैं और लोगों की ज्यादा मौत हो सकती है।
जी शुक्रिया विनीत इस पूरी जानकारी के लिए। और अब आज की बड़ी खबर, भारतीय सेना के एक वरिष्ठ अधिकारी ने Pakistan पर बेहद गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका आरोप है कि Pakistan अपने देश में कोविड 19 संक्रमण को कम करके दिखा रहा है और संक्रमित लोगों को गुपचुप तरीके से Pakistan प्रशासित कश्मीर में भेज रहा है। श्रीनगर स्थित भारतीय सेना की पंद्रहवीं कोर के commander lieutenant general B S Raju ने यह आरोप भी लगाया कि Pakistan संक्रमण पर रोक लगाने के बजाय नियंत्रण रेखा पर चरमपंथियों को जुटा रहा है। बीबीसी संवाददाता जुगल पुरोहित ने लेफ्टिनेंट जनरल राजू से खास बातचीत की।
आज जिस हालात के अंदर जो पूरा दुनिया गुजर रहा है कोविड की मामले में, आ, मेरा मानना है कि आ, जो Pakistan की रवैया है उसके अंदर कोई बदलावट नहीं आया है और आ, इस तरफ की जो हरकतें हैं जहां इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है, सीज फायर वायलेशन हो रहा है, वो बहुत ही शर्मनाक और निंदाजनक है। So I think uh, Pakistan needs to change its behavior uh, and uh, get down to harsh realities uh, so that uh, we both are able to fight uh, COVID in our own ways.
Ground पे आप Pakistan सेना के एटीट्यूड और डिप्लॉयमेंट में क्या किसी तरह का कोई अंतर देख रहे हैं कोविड 19 को लेकर?
Uh, I do not see a very major change in the uh, pattern of deployment, but uh, we do get intelligence inputs from across that, you know, Pakistan is pushing a lot of the COVID cases into Pakistan-occupied uh, Jammu and Kashmir. Um, but uh, we have also reason to believe they're underplaying the numbers that are actually, you know, getting affected on the other side.
Uh, we are also conscious that uh, Pakistan is taking risk of putting these, uh, you know, uh, gullible people who are being trained as mujahideen or being trained as terrorists into very small enclosed places in their own launch pads. So we are very conscious that, you know, uh, these people who could be coming from across uh, could be carriers of COVID themselves. So, uh, so we are very conscious of uh, the way we are going to handle the terrorist bodies, you know, whenever they are killed.
जब आपने कहा कि Pakistan अफेक्टेड, कोविड अफेक्टेड लोगों को आ, सीमा के नजदीक के इलाकों में पुश कर रहा है, तो ये इसका क्या मतलब है? इसका क्या प्रूफ है कि Pakistan ऐसा कर रहा है?
This is based on intelligence input, and, and I would like to restrict myself there. But definitely we have reason to believe that, you know, the, from the areas of Punjab, they're putting them into the outer, you know, far-lying areas where hopefully the, you know, this density of population is slightly less. So we have reason to believe that there are quarantine centers which have been set up in this particular area.
तो लाइन ऑफ कंट्रोल पे एक इतनी अलग दुनिया क्यों है जब पूरी दुनिया कोविड नाइनटीन को लेकर जूझ रही है?
While I would like to focus my attention on uh, the happenings within the country in terms of ensuring peace and tranquility in the valley, in terms of you know helping uh, our own people and the civil administration as far as COVID management is concerned. But uh, I, as the military commander on ground, have to ensure that uh, the line of control sanctity is maintained, and any attempts by any power uh, to you know push an infiltration is uh, taken care of. So uh, technically, I'm fighting both the battles, and we are prepared for this.
और बीबीसी की गुजारिश के बाद भी Pakistan की इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन ने इस इंटरव्यू में लगाए गए आरोपों पर प्रतिक्रिया नहीं दी। इसके पहले 10 अप्रैल से 13 अप्रैल के बीच भारत और Pakistan दोनों की सेनाओं ने एक दूसरे पर बिना उकसावे के संघर्ष विराम तोड़ने का आरोप लगाया। जवाबी कार्रवाई में नियंत्रण रेखा के दोनों ओर आम लोगों को नुकसान हुआ।